हेलो दोस्तों दोस्तों स्वागत है आपका हमारे GK Abhi यूट्यूब चैनल पर। दोस्तों पिछले वीडियो में हमने Allaudin_Khilji के प्रशासनिक सुधार और स्थापत्य कला के बारे में चर्चा की थी। आज के इस वीडियो में हम चर्चा करेंगे Allaudin_Khilji द्वारा कौन-कौन से राज्यों को विजय किया गया। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। Allaudin_Khilji की विजय। Allaudin_Khilji की विजयों का विस्तृत वर्णन अमीर खुसरो की पुस्तक खजाइन उल फुतूह में मिलता है। अमीर खुसरो के बाद बर्नी दूसरा समकालिक इतिहासकार था जिसने Allaudin_Khilji की विजयों का वर्णन तारीख ए फिरोजशाही में किया है। Allaudin_Khilji भी सिकंदर महान की तरह विश्व विजय करना चाहता था, किंतु अपने घनिष्ठ मित्र और कोतवाल अलाउल मुल्क की सलाह पर इस नीति को रद्द कर दिया और भारत में उन प्रदेशों को जीतने पर अपना ध्यान केंद्रित किया जो दिल्ली सल्तनत के नियंत्रण से मुक्त थे। दोस्तों Allaudin_Khilji द्वारा जीते गए प्रदेशों को दो भागों में बांटा गया है। पहला उत्तरी विजय, दूसरा है दक्षिण विजय। पहले हम अध्ययन करते हैं उत्तरी विजय का। दोस्तों Allaudin_Khilji द्वारा सबसे पहले गुजरात पर आक्रमण किया गया, फिर रणथंभौर पर किया, उसके बाद चित्तौड़गढ़ पर किया। चित्तौड़गढ़ को विजय करने के बाद मालवा को विजय किया। मालवा को विजय करने के बाद Allaudin_Khilji द्वारा 1308 में सिवाना पर आक्रमण किया गया और उसके पश्चात 1311 में जालोर पर आक्रमण किया गया। इस प्रकार से दोस्तों Allaudin_Khilji ने उत्तरी भारत में कुल छह राज्यों को विजय किया। Allaudin_Khilji ने उत्तरी राज्यों के प्रति विलीनीकरण की नीति अपनाई, जिसके अनुसार उसने उत्तरी भारत के राज्यों को जीतकर दिल्ली सल्तनत में विलय कर लिया। Allaudin_Khilji ने उत्तर भारत के छह राज्यों को जीता। सबसे पहले गुजरात को बारह सौ निन्यानवे ईस्वी में, उसके बाद रणथंभौर तेरह सौ से तेरह सौ एक ईस्वी, तीसरा है चित्तौड़गढ़ तेरह सौ तीन ईस्वी, चौथा है मालवा तेरह सौ पाँच ईस्वी, पांचवा है सिवाना तेरह सौ आठ ईस्वी और छठा है जालोर तेरह सौ ग्यारह ईस्वी। गुजरात पे आक्रमण किया गया बारह सौ निन्यानवे ईस्वी में। उत्तरी भारत का प्रथम राज्य था जिस पर Allaudin_Khilji ने विजय प्राप्त की। बारह सौ निन्यानवे ईस्वी में उलूग खां तथा नुसरत खां के नेतृत्व में सैनिक अभियान भेजा। उस समय गुजरात के शासक कर्ण वघेला थे। उस समय गुजरात के शासक कर्ण वघेला थे। दोस्तों उलूग खां ने कर्ण वघेला को पराजित करके गुजरात पर अधिकार कर लिया तथा गुजरात का गवर्नर अल्प खां को बनाया। उलूग खां तथा नुसरत खां द्वारा गुजरात के पश्चात खंबात पर आक्रमण किया गया। यह गुजरात का सबसे बड़ा बंदरगाह था। यहाँ का अधिकारी मलिक काफूर था। खंबात के मलिक काफूर को एक हजार दिनार में Allaudin_Khilji ने खरीदा। अतः इतिहास में मलिक काफूर को हजार दिनारी के नाम से जाना जाता है।
दूसरा राज्य है रणथंभौर, 1300 से 1301 ईस्वी। इसके विरुद्ध Allaudin_Khilji ने उलूग खां तथा नुसरत खां को रणथंभौर के सैनिक अभियान के लिए भेजा। इस समय रणथंभौर के शासक चौहान वंशीय हम्मीर देव थे। प्रथम बार हम्मीर देव द्वारा Allaudin_Khilji की सेना को पराजित कर दिया गया तथा युद्ध में नुसरत खां की मृत्यु हो गई। अतः Allaudin_Khilji ने पुनः 1301 ईस्वी में रणथंभौर पर आक्रमण किया। अमीर खुसरो व बर्नी के अलावा नयन चंद्र सूरी द्वारा लिखित हमीर महाकाव्य संस्कृत व जोधराजकृत हमीर रासो राजस्थानी भाषा ग्रंथ में भी रणथंभौर का वर्णन मिलता है। तीसरा राज्य है चित्तौड़गढ़, 1303 ईस्वी। दोस्तों, चित्तौड़ तीसरा उत्तरी भारत राज्य था जिस पर Allaudin_Khilji द्वारा आक्रमण किया गया। उस समय चित्तौड़ के शासक राणा रतन सिंह थे। इतिहासकारों द्वारा Allaudin_Khilji के आक्रमण के तीन मुख्य कारण बताए गए। पहला कारण साम्राज्यवादी कारण। Allaudin_Khilji मुस्लिम साम्राज्य का विस्तार करना चाहता था। चित्तौड़ एक महत्वपूर्ण किला था जिस पर अधिकार करके वह उत्तर से दक्षिण तक अपने राज्यों को विस्तृत करना चाहता था। दूसरा कारण रानी पद्मिनी। कुछ इतिहासकार Allaudin_Khilji द्वारा रानी पद्मिनी को प्राप्त करना बताते हैं। तीसरा कारण आर्थिक कारण। अधिकांश विदेशी समुद्री व्यापार गुजरात में स्थित खंबात के बंदरगाह से होता था। गुजरात से दिल्ली की ओर जाने वाला व्यापारिक मार्ग मेवाड़ राज्य की सीमा से गुजरता था। अतः व्यापारिक मार्ग को सुरक्षित बनाए रखने के लिए Allaudin_Khilji ने चित्तौड़ को जीतना आवश्यक समझा। रानी पद्मिनी की कहानी मलिक मोहम्मद जायसी के द्वारा 1540 ईस्वी में लिखी गई, अतः इनकी पुस्तक को प्रामाणिक रूप से नहीं देखा जा सकता। कुछ इतिहासकारों में केसलाल, गौरीशंकर ओझा दोनों ही रानी पद्मिनी की कथा को प्रमाणित नहीं मानते। आशीर्वादी लाल श्रीवास्तव और डॉक्टर ईश्वर लाल प्रसाद रानी पद्मिनी की कथा को प्रमाणित मानते हैं। ऐसा माना जाता है कि चित्तौड़ अभियान के दौरान अमीर खुसरो Allaudin_Khilji के साथ थे, किंतु उसने अपनी पुस्तक में रानी पद्मिनी की कहानी का कहीं उल्लेख नहीं किया है। Allaudin_Khilji द्वारा राणा रत्न सिंह को पराजित कर चित्तौड़ पर अधिकार कर लिया गया और उसने अपने ज्येष्ठ पुत्र खिज्र खां को चित्तौड़ का गवर्नर नियुक्त किया और चित्तौड़ का नाम बदलकर खिजराबाद रख दिया। चौथा राज्य मालवा, 1305 ईस्वी। मालवा के विरुद्ध 1305 ईस्वी में ऐन उल मुल्क के नेतृत्व में आक्रमण किया गया। उस समय मालवा के शासक कम हलक देव था, किंतु राज्य की वास्तविक डोर काका प्रधान के हाथ में थी। ऐन उल मुल्क ने महलक व काका को हराकर मालवा पर अधिकार कर लिया था। ऐन उल मुल्क को मालवा का गवर्नर नियुक्त किया गया।
पांचवा राज्य है सिवाना, 1308 ईस्वी, बाड़मेर जिले में स्थित है। 1308 ईस्वी में Allaudin_Khilji ने स्वयं सिवाना पर आक्रमण किया तथा वहां के शासक शीतलदेव को हरा दिया। कमालुद्दीन गुर्ग को वहां का गवर्नर नियुक्त किया तथा सिवाना का नाम बदलकर खैराबाद रख दिया। छठा राज्य जालोर, 1311 ईस्वी। जालोर उत्तरी भारत का हुण व अंतिम राज्य था, जिसके विरुद्ध Allaudin_Khilji ने कमालुद्दीन के नेतृत्व में 1311 ईस्वी में सेना भेजी। उस समय जालोर का शासक कान्हड़देव था। अमीर खुसरो व बर्नी के अलावा पद्मनाभ द्वारा लिखी गई पुस्तक कान्हड़देव प्रबंध राजस्थानी ग्रंथ में भी जालोर आक्रमण का उल्लेख मिलता है। दक्षिणी भारत विजय। Allaudin_Khilji पहला ऐसा शासक था जिसने दक्षिण भारत के राज्यों के विरुद्ध पहला सैनिक अभियान भेजा। Allaudin_Khilji की दक्षिण नीति के दो प्रमुख उद्देश्य थे। पहला उद्देश्य धन संपत्ति प्राप्त करना। इतावली यात्री मार्को पोलो ने 1290 ईस्वी में दक्षिण भारत की यात्रा की थी तथा दक्षिण भारत में पांड्यन राज्य की यात्रा की थी। अपनी यात्रा वृत्तांत में मार्को पोलो ने दक्षिण भारत के राज्यों के पास अथाह धन संपत्ति होने का उल्लेख किया है। आधुनिक इतिहासकारों में के एस आयंगर ने अपनी पुस्तक South India and her Mohammedan invaders में आक्रमण का कारण आर्थिक था। दक्षिण भारत के राज्यों से अपनी अधीनता स्वीकार करवाया तथा वार्षिक कर लेना मुख्य उद्देश्य था। दक्षिण भारतीय चार राज्य। Allaudin_Khilji द्वारा दक्षिण भारत के विरुद्ध सभी सैनिक अभियान मलिक काफूर के नेतृत्व में भेजे। प्रमुख राज्य इस प्रकार हैं: देवगिरी, वारंगल, होयसल और पांड्यन। सर्वप्रथम देवगिरी दौलताबाद, दूसरा तेलंगाना या काकतीय वारंगल, तीसरा है होयसल कर्नाटक, चौथा है पांड्यन तमिलनाडु। देवगिरी दौलताबाद यह दक्षिण भारत का पहला राज्य था जिस पर मलिक काफूर द्वारा 1307 ईस्वी में आक्रमण किया गया। इस समय देवगिरी के शासक रामचंद्र देव थे। मलिक काफूर ने रामचंद्र को पराजित किया तथा उत्तरी भारत ले गया। बर्नी के अनुसार Allaudin_Khilji ने रामचंद्र देव का भव्य स्वागत किया और उसे रायसन की उपाधि दी तथा नवसारी नवसारी का जिला भेंट स्वरूप दिया। दूसरा राज्य है तेलंगाना। 1309 ईस्वी में मलिक काफूर के नेतृत्व में वारंगल पर आक्रमण किया गया। उस समय वारंगल के शासक प्रताप रुद्रदेव द्वितीय थे। यह पराजित हुए तथा उन्होंने मलिक काफूर को अपना राजकोष व कोहिनूर हीरा भेंट किया। कोहिनूर हीरा गोलकुंडा की हीरो की खानों से निकला था।
तीसरा राज्य होयसल। 1310 ईस्वी में मलिक काफूर ने होयसल पर आक्रमण किया। उस समय होयसल के शासक वीर वल्लाल तृतीय थे। इसने हार के पश्चात अपना समस्त राजकोष मलिक काफूर को दे दिया। मलिक काफूर ने वीर वल्लाल को उसका राज्य पुनः लौटा दिया। दोस्तों, अंतिम राज्य पांड्यन राज्य। 1311 ईस्वी में मलिक काफूर द्वारा पांड्यन पर आक्रमण किया गया, किंतु वहां के शासक वीर पांड्यन मलिक काफूर का सामना किए बिना ही वहां से भाग खड़ा हुआ। मलिक काफूर वीर पांड्यन को पराजित नहीं कर पाया, किंतु वहां से धन संपत्ति लूट ली। मलिक काफूर का दक्षिण भारत पर अंतिम आक्रमण 1313 ईस्वी में देवगिरी पर हुआ। क्योंकि देवगिरी के शासक रामचंद्र देव की मृत्यु के पश्चात उसके पुत्र शंकर देव द्वारा Allaudin_Khilji की स्वतंत्रता स्वीकार करने से इनकार कर दिया गया, किंतु अलाउद्दीन खिलजी ने शंकर देव को हराकर देवगिरी पर अधिकार कर लिया। इस प्रकार Allaudin_Khilji की दक्षिण भारत की नीति सफल रही। दोस्तों, इस प्रकार Allaudin_Khilji की दक्षिण भारत की नीति सफल रही। Allaudin_Khilji की मृत्यु के बाद 1316 ईस्वी में उसका पुत्र कुतुबुद्दीन मुबारक खिलजी ने शासन संभाला। कुतुबुद्दीन मुबारक खिलजी का वध उसके दास खुसरो शाह के द्वारा किया गया और स्वयं को सुल्तान घोषित कर लिया। गाजी मलिक तुगलक उस समय उत्तर पश्चिम सीमांत का गवर्नर था। इसने खुसरो शाह का वध किया और गयासुद्दीन तुगलक के नाम से सुल्तान बन गया और एक नवीन वंश की स्थापना की, जो इतिहास में तुगलक वंश के नाम से जाना जाता है। तो चलिए दोस्तों, इसी के साथ Allaudin_Khilji का प्रशासन समाप्त होता है। इसके पश्चात हम अगले वीडियो में तुगलक वंश के बारे में अध्ययन करेंगे।